क्या आपको भी pregnancy कंसीव नहीं हो रही, हमल नहीं ठहर रहा, कोशिश के बावजूद implantation फेल हो जाता है, फॉलिकुलर स्टडी में आपके एग्स तो बन रहे हैं, हस्बैंड की सीमन एनालिसिस की रिपोर्ट भी ठीक है, फिर भी implantation फेल होता है, pregnancy कंसीव अव्वल तो होती नहीं है और अगर हो जाए तो अर्ली miscarriage हो जाता है। तो implantation फेल क्यों हो जाता है, इसके लिए हम क्या करें, बहुत ही फ्रिक्वेंटली पूछा जाने वाला सवाल है व्यूअर्स की तरफ से। और गर्मियों में ख़ास तौर पर implantation फेल होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। गर्मियों में अक्सर ख़वातीन को जल्दी जल्दी पीरियड्स आ जाते हैं। अगर आपके पीरियड्स की डेट सपोज़ के थर्टी है तो आपको पच्चीस को या चौबीस को पीरियड्स आ जाते हैं, या महीने में दो बार पीरियड्स आने लग जाते हैं। पीरियड्स का फ़्लो ज़्यादा होता है गर्मियों में, या क्लॉट्स आने लग जाते हैं। तो गर्मियों में implantation आपका फेल ना हो, बॉडी हीट ज़्यादा ना हो, क्योंकि गर्मियों में जब बॉडी हीट बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है तो उससे implantation फेलियर के चांसेस भी बढ़ जाते हैं। और अक्सर ख़वातीन ये कंप्लेंट करती हैं कि उनको गर्मियों में हाथों पैरों के तलवों में से हीट निकलती है, हाथ पांव बहुत ज़्यादा गर्म रहते हैं। तो गर्मियों में ख़वातीन अपनी बॉडी हीट को कैसे कम करें ताकि बॉडी हीट ज़्यादा बढ़ने की वजह से implantation फेल ना हो, इसी चीज़ पे बात करेंगे। मेरा नाम है डॉक्टर ताहिर। आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो हम बात करेंगे तीन चीज़ों पे, तीन ऐसी Home Remedies अगर आप इनको फॉलो करती हैं गर्मियों में ख़ास तौर पे, तो इसी महीने आप pregnancy कंसीव कर सकती हैं, आपका implantation फेल नहीं होगा, pregnancy सक्सेसफुल होगी। उसमें जो पहली चीज़ है, पहली होम रेमेडी है, बहुत इफ़ेक्टिव है, वो ये कि आप एक गिलास पानी लें, उसके अंदर चार से पाँच दाने ब्लैक कलर की जो किशमिश होती है वो भिगो के रात को रख दें और सुबह जब उठें खाली पेट वो किशमिश आप चबा कर खा लें और पानी पी लें। इससे आपके एग्स की क्वालिटी भी अच्छी होगी, जो पीरियड्स में आपको पेन होता है वो भी नहीं होगा। सारा महीना अगर आपको पैरों में दर्द रहता है उसके लिए भी बहुत ही इफ़ेक्टिव है। लेकिन एक चीज़ का ध्यान रखें कि चार से पाँच दाने आपने किशमिश के लेने हैं, वो भी ब्लैक किशमिश हो और उससे ज़्यादा नहीं लेने। अब जो दूसरा टिप है, दूसरी होम रेमेडी है, ये भी नहायत ही इफ़ेक्टिव है और बहुत ही आसान है यूज़ करना। आप सुबह के टाइम नौ से दस बजे भी इसको यूज़ कर सकती हैं, या शाम में चार से पाँच बजे के दौरान भी आप यूज़ कर सकती हैं। और ये है सौंफ और मिश्री का पानी। ये किस तरह से आपने लेना है, इसके दो तरीके हैं। एक तरीका तो ये है कि आप रात में एक गिलास पानी लें, उसके अंदर एक चम्मच आप सौंफ भिगो के रख दें और उसमें तीन से चार पीसेस मिश्री के आप डाल दें। सारी रात इसको भिगो के रखें और सुबह जब उठें खाली पेट तो वो सौंफ आप चबा कर खा लें और पानी पी लें। ये बहुत ही इफ़ेक्टिव होम रेमेडी है गर्मियों में बॉडी हीट को कम करने के लिए और implantation के चांसेस को बढ़ाने के लिए। इसको दूसरे तरीके से भी आप यूज़ कर सकती हैं कि आप सौंफ का पाउडर बना के रख लें और मिश्री का भी पाउडर बना के रख लें और एक चम्मच सौंफ का पाउडर और एक चम्मच मिश्री का पाउडर एक गिलास पानी के अंदर मिक्स करके आप पी सकती हैं। सुबह दस बजे पी सकती हैं या फिर शाम को चार या पाँच बजे के करीब आप यूज़ कर सकती हैं। तो ये पीने से ना सिर्फ आपकी बॉडी हीट गर्मियों में कम होगी बल्कि implantation के चांस भी बढ़ जाएंगे। आपका बच्चा एम्ब्रियो जो बनता है यूट्रस के अंदर आसानी से जुड़ पाएगा। आपके पीरियड्स भी अगर जल्दी जल्दी आ जाते हैं, टाइम से पहले आ जाते हैं, फ्लो ज़्यादा होता है, क्लॉट्स होते हैं, वो भी ठीक हो जाएंगे। पैरों के तलवों में जलन रहती है, उसके लिए भी बहुत ही यूज़फुल है। implantation रेट भी आपका बढ़ेगा। कभी कभी पीरियड्स आने से पहले आपको ऐसा लगता है कि आपको pregnancy कंसीव हो गई है, आपको हमल की अलामात भी अपने अंदर नज़र आ रही होती हैं, लेकिन फिर एकदम से आपको पीरियड्स आ जाते हैं और आप डिसअपॉइंट हो जाती हैं। तो डियर एक्सपेक्टेड मदर्स, आप इन दोनों रेमेडीज़ को फॉलो करें, आपका implantation successful होगा। अब तीसरी चीज़ बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तीसरी चीज़ है एग्स की और स्पर्म्स की दोनों की क्वालिटी को बेहतर बनाना, क्योंकि अगर एग्स और स्पर्म्स अच्छी क्वालिटी के नहीं होंगे तो जो एम्ब्रियो बनेगा वो भी अच्छी क्वालिटी का नहीं होगा, जिसकी वजह से वो प्रॉपर तरीके से इम्प्लांट नहीं हो पाएगा आपके यूट्रस के अंदर। तो फीमेल ने अपने एग्स की क्वालिटी को बढ़ाना है और मेल ने अपने स्पर्म्स की क्वालिटी को बढ़ाना है। दो चीज़ें बताऊंगा, दोनों ने यूज़ करनी है। उसमें पहली चीज़ है folic acid, over the counter आपको मिल सकती है। टैबलेट फाइव मिलीग्राम की आप ले लें एक डेली बेसिस पे, हस्बैंड भी यूज़ करें और वाइफ भी यूज़ करें, दोनों के अंदर स्पर्म्स और एग्स की क्वालिटी बढ़ेगी। और दूसरा जो इंपॉर्टेंट विटामिन है हस्बैंड और वाइफ दोनों के लिए वो है कोक्यूटेन एंजाइम, बहुत ही इंपॉर्टेंट है एग्स की क्वालिटी को बेहतर करने के लिए और स्पर्म्स की क्वालिटी को बेहतर करने के लिए। इसी नाम से ये मेडिसिन मिल जाती है, एक डेली बेसिस पे आप यूज़ करें और एक माह तक लगातार यूज़ करें। तो अगर आप इन टिप्स को फॉलो करते हैं तो विद इन फ्यू मंथ्स आप नेचुरल तरीके से ही pregnancy कंसीव कर सकते हैं। वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा ताकि Doctor Helping Health की नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। मिलते हैं अगली किसी वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा।